शोकुनली भागी कहानी में इस बार करन करने वाले अपने भाई डीशा पो कॉल और डीशा पो कॉल कर घर में हुए सर्भी ड्रामों के बार में भी बता देगा कि किस तरह उसके नहां रहते इतना सब कुछ हो रहा है कृतिका ने पृत्वी से शादी कर लिया है और अभी तक करिना अबुआ को अपनी गलती का अहसाल भी नहीं है उन्होंने तरह इतने असाइन से पृत्वी को अपने घर का नमाद भी मना लिया है यहाँ तक कि इस बार रिशब जब ये सारी बाते सुनेगा तो वे एकदम शोक रह जाएगा कि करिना बुआ का आखिर क्या हो गया है वो सही और गलत तो बिल्कुल भी नहीं देखती है ना ये प्रिता जी की किसी बात परिकिन करती है जब करन रिशब और समीर यान तीनों भाई मिलकर बनाने वाले है एक ऐसा सीक्रेल प्लैन ताकि करिना बुआ की आखिर की जूटकी पट्टी है वो हटा सके क्या कि करिना बुआ को कुछ भी समझा लो विटनी से आयन से किसी की बात समझने को तियारी नहीं है अब कर इन तीनों भायों का प्लैन हो पाएगा कभी काम्यब क्या करिना बुआ कभी पृथवी की गिनों नि सचाए देख पाएगी इन तीनों भायों के प्लैन के चलते यह जानने के लिए बने लेीं हमारा साथ और साथ साथ सब्सक्राइब कर लेजे आपार चैनल